हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, RPSC 1st Grade में फर्स्ट पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपने 12 मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। ठीक है, आज इसमें 13 नंबर का मॉडल पेपर है। तो दोस्तों, अगर आपने पिछले अगर 12 मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देख लें। प्ले लिस्ट में फोल्डर बना हुआ है first grade live model paper के नाम से, तो आप वहाँ जाके 12 मॉडल पेपर देख सकते हैं। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। वर्तमान शिक्षा के क्षेत्र में राजस्थान की सर्वोच्च संस्था है। तो दोस्तों, वर्तमान शिक्षा के क्षेत्र में राजस्थान की सर्वोच्च संस्था है तो वो कौन सी है? तो वो है R S C E R T, R S C E R T है। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सेकंड नंबर प्रश्न है, वर्तमान एकीकृत स्कूल शिक्षा संकुल पद्धति के अनुसार जिला शिक्षा विभाग का अधिकारी सी डी ई ओ होगा, जो किसके समकक्ष होगा? तो दोस्तों, तो किसके समकक्ष होगा? तो वो होगा उपनिदेशक के समकक्ष होगा। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत इसका मोटो क्या रखा गया है? तो दोस्तों, समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत इसका मोटो क्या रखा गया है? तो इसका मोटो है वो क्या है? तो वो है दोस्तों इसमें शिक्षा ही जीवन है, शिक्षा ही जीवन है। सी नंबर का जो, सॉरी, सबको शिक्षा बेहतर शिक्षा, सबको शिक्षा बेहतर शिक्षा, ये दोस्तों इसका मोटो है। क्या है इसका मोटो? सबको शिक्षा बेहतर शिक्षा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉडल स्कूलों में राज्य सरकार द्वारा कितनी सीटें भरने की शक्ति रखती है? मॉडल स्कूलों में राज्य सरकार द्वारा कितनी सीटें भरने की शक्ति रखती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है 3%। ठीक है, ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 5 नंबर प्रश्न है, S I Q E, S I Q E यानी कि state initiative for quality education के अंतर्गत बच्चों को 3 प्रकार की शिक्षा दी जाती है, इनमें से कौन सा एक शामिल नहीं है? यानी कि बच्चों को, अ, 3 प्रकार की शिक्षा दी जाती है एस आई क्यू के अंतर्गत, एस आई क्यू ई के अंतर्गत बच्चों को 3 प्रकार की शिक्षा दी जाती है, उनमें से इनमें कौन सा शामिल नहीं है? चारों ऑप्शनों में से अपने को बताना है कि इनमें से कौन सा शामिल नहीं है। तो देखो, केंद्रीय, बाल केंद्रीय शिक्षा बिल्कुल सही है, गतिविधि आधारित शिक्षा ये भी इसमें शामिल है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन ये भी इसमें शामिल है, समावेशी शिक्षा, बेसिक शिक्षा, ये दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये इसमें शामिल नहीं है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 6 नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों कौन सा कथन असत्य है वो अपने को इसमें बताना है। चार ऑप्शन दोस्तों आपके सामने है। तो देखो इसमें राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? तो देखो रमसा राज्य सरकार की एक फ्लैगशिप योजना है, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। रमसा है वो राज्य सरकार की एक फ्लैग फ्लैगशिप योजना नहीं है। दूसरा है रमसा के अंतर्गत पाँच किलोमीटर पर माध्यमिक विद्यालय और सात से दस किलोमीटर पर उच्च माध्यमिक विद्यालय उपलब्ध कराने का लक्ष्य है, बिल्कुल सही है। और देखो दोस्तों इसमें इसका उद्देश्य विद्यालय में बच्चों का 2020 तक 100 प्रतिशत ठहराव सुनिश्चित करना है, बिल्कुल सही है। यह परियोजना 14 से 18 वर्ष तक के बच्चों के लिए है, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें असत्य कथन है ये, ठीक है। तो इसका ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सात नंबर प्रश्न है, केजीबीवी में प्रवेश के लिए सबसे प्राथमिकता वाली बालिका कौन है? केजीबीवी में सबसे केजीबीवी में प्रवेश के लिए सबसे प्राथमिकता वाली बालिका कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें कौन सी है? एससी में मेला डोले, एससी की मेला ढोने वाली वाले परिवारों की बालिकाएँ। ये दोस्तों केजीबीवी यानी कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में प्रवेश हेतु सबसे प्राथमिकता वाली जो बालिका है वो है एससी की मेला ढोने वाले परिवारों की बालिकाएँ, ठीक है। इनको सबसे पहले प्राथमिकता दी जाती है। ए नंबर का ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आठ नंबर प्रश्न है, यदि कोई आरटीई से संबंधित विवाद है तो उसकी सुनवाई किसके पास भेजी जा सकेगी? तो दोस्तों यदि कोई आरटीई से संबंधित विवाद है तो उसकी सुनवाई किसके पास भेजी जा सकेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, या किसके पास की जा सकेगी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उपरोक्त में से कोई नहीं, इनके किसी के पास में भी नहीं भेजी जाएगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नाइन नंबर प्रश्न है, सैनिक स्कूलों स्कूल की शासी परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो दोस्तों सैनिक स्कूल की शासी परिषद का जो अध्यक्ष है वो दोस्तों भारत का रक्षा मंत्री होता है। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। दस नंबर प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत में कहाँ पर दो आरएमएस खोले गए थे? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत में कहाँ पर दो आरएमएस खोले गए थे? तो इसका राइट आरएमएस यानी कि राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कहाँ पर खोले गए थे? तो ये खोले गए थे कर्नाटक में। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा।
ग्यारह नंबर प्रश्न है, एकलव्य चैनल यानी कि ज्ञान दर्शन सेकंड चैनल को किस नोडल एजेंसी द्वारा चलाया जाता है? तो दोस्तों ज्ञान दर्शन सेकंड चैनल को किस नोडल एजेंसी द्वारा चलाया जाता है? और इस ज्ञान दर्शन सेकंड को एकलव्य चैनल भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये किसके द्वारा चलाया जाता है? तो ये चलाया जाता है आईआईटी दिल्ली के द्वारा। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। बारह नंबर प्रश्न है, आरएसटीबी का कौन सा एक अनुभाग नहीं है? आरएसटीबी का कौन सा एक अनुभाग नहीं है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें तकनीकी विभाग, ये इसका अनुभाग नहीं है। इसके अनुभाग कौन कौन से हैं? पुस्तक उत्पादन विभाग, प्रशासनिक विभाग, अनुसंधान विभाग, ये दोस्तों आरएसटीबी के अनुभाग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सी जगह अल्प भाषाई राजकीय शिक्षण प्रशिक्षण विद्यालय कार्यरत हैं? निम्न में से कौन सी जगह अल्प भाषाई राजकीय शिक्षण प्रशिक्षण विद्यालय कार्यरत हैं? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अजमेर में, ठीक है। तो इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह नंबर प्रश्न है, एसएमसी की कार्यकारिणी समिति में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं? एसएमसी की कार्यकारिणी समिति में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दो सदस्य इसमें मनोनीत होते हैं। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर प्रश्न, विद्यालय योजना की पहली बार रूपरेखा तैयार की गई। तो दोस्तों विद्यालय योजना की पहली बार रूपरेखा तैयार की गई तो किसके द्वारा रूपरेखा तैयार की गई? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कोठारी आयोग द्वारा इसकी रूपरेखा तैयार की गई थी विद्यालय योजना की, ठीक है, पहली बार रूपरेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी जल होता है। तो दोस्तों भारी जल है वो सबको पता है क्या होता है, डी टू ओ, ठीक है, भारी जल क्या होता है, डी टू ओ। तो इसका राइट आंसर दोस्तों डी टू ओ होगा ही, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी सी मिसप्रिंट हो गई ऑप्शन में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें डी टू ओ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के लिए सामान्य ताप होता है। तो मानव शरीर के लिए सामान्य ताप है वो दोस्तों सैंतीस डिग्री सेल्सियस या 98.6 डिग्री फारेनहाइट या 310 केल्विन, ठीक है, ये होता है दोस्तों इसमें मानव शरीर का सामान्य तापमान, ठीक है। तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा।
अठारह नंबर प्रश्न है, डांस स्टेज पर धुओं के निर्माण में कौन सी गैस काम में आती है? तो दोस्तों डांस स्टेज पर धुओं के निर्माण में कौन सी गैस काम आती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सी गैस? तो नाइट्रोजन गैस है वो काम में आती है। सी नंबर का ऑप्शन इसमें सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, सिलिकॉन का संबंध है। तो दोस्तों सिलिकॉन का जो संबंध है वो किससे है? तो वो है दोस्तों रेत, अर्धचालक, कांच, इन तीनों से संबंध है सिलिकॉन का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर प्रश्न है, बादलों का निर्माण संबंधित है। तो दोस्तों बादलों का जो निर्माण है वो संबंधित है, तो वो किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है भौतिक अभिक्रिया से संबंधित है। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस नंबर प्रश्न है, किस संविधान संशोधन द्वारा चार नई भाषाओं को बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली को जोड़ा गया? तो दोस्तों टोटल बाईस भाषा हैं, जिसमें चार भाषा हैं। शुरुआत में दोस्तों चौदह भाषा थी, फिर चार भाषा और जोड़ी गई, अठारह हो गई, और अठारह के बाद में ये चार भाषाएं जोड़ी गई थी, बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली। ठीक है, तो ये चार भाषा है, ये कौन से संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ी गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बानवे संविधान संशोधन 2003 के अंतर्गत ये चार भाषाएं जोड़ी गई थी। तो वर्तमान में टोटल बाईस भाषा है, उस समय थी अठारह। ठीक है, अठारह और प्लस चार ये जोड़ी गई थी तो बाईस हो गई। बाईस नंबर प्रश्न है, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति निहित है। तो दोस्तों किसमें शक्ति निहित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सुप्रीम कोर्ट में। ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन इसमें सही उत्तर हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न है, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश से सार्वजनिक हित के मामले में परामर्श ले सकता है? तो सीधा सा सिंपल सा है, राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश से परामर्श तो ले सकता है, लेकिन उसे मानने के लिए बाध्य नहीं है। अनुच्छेद एक सौ तियालीस के अंतर्गत ये सलाह ले सकता है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एक सौ चौबीस, सॉरी, चौबीस नंबर प्रश्न है, केंद्रीय स्तर पर सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है? तो केंद्रीय स्तर पर सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी है वो दोस्तों कौन होता है? तो वो होता है कैबिनेट सचिव। ठीक है, सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस नंबर प्रश्न, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के अंतर्गत पीएमसी प्रधानमंत्री सचिवालय को बदलकर पीएमओ यानी कि प्रधानमंत्री कार्यालय कर दिया गया था? तो यानी कि किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के अंतर्गत दोस्तों पीएमसी यानी कि प्रधानमंत्री सचिवालय को बदलकर प्रधानमंत्री कार्यालय यानी कि पीएमओ कर दिया गया। तो किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मोरारजी देसाई के काल में किया गया था। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान के पूर्वी छोर से पश्चिमी छोर तक कितने समय का अंतर आता है? राजस्थान के पूर्वी छोर से पश्चिमी छोर तक कितने समय का अंतर आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 35 मिनट का अंतर आता है। कितने मिनट का? 35 मिनट का अंतर आता है लगभग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सीमा से लगने वाले जिलों में राजस्थान का कौन सा जिला क्षेत्रफल में बड़ा है? यानी कि मध्य प्रदेश की सीमा के साथ राजस्थान के 10 जिले लगते हैं और 10 जिलों में किस कौन से जिले का क्षेत्रफल है वो सबसे बड़ा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें भीलवाड़ा का जो क्षेत्रफल है वो सबसे इसमें बड़ा है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 28 नंबर प्रश्न है, देवली से बिजोलिया तक का क्षेत्र क्या कहलाता है? तो दोस्तों देवली से बिजोलिया तक का क्षेत्र है वो क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है दोस्तों क्या? तो ये खैराड़ प्रदेश कहलाता है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। उनतीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान का कौन सा जिला वर्ष की सबसे अधिक विषमता रखता है? तो दोस्तों राजस्थान का कौन सा जिला वर्ष की सबसे अधिक विषमता रखता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बाड़मेर। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन से वृक्ष की लकड़ी से ऊंट की नाक बीदने या छेदने का कार्य किया जाता है? निम्न में से कौन से वृक्ष की लकड़ी से ऊंट की नाक बींदने बीदने छेदने का कार्य किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें फोग। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकतीस नंबर प्रश्न है, भारतीयों के साथ रंगभेद को समाप्त करने के लिए गांधी ने गांधी ने अठारह में किसका गठन किया? तो दोस्तों भारतीयों के साथ रंगभेद को समाप्त करने के लिए गांधी जी ने अठारह में किसका गठन किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों किसका गठन किया था? तो नटाल भारतीय कांग्रेस का गठन किया था। कब? अठारह में। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बत्तीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से सही विकल्प को चुनिए। तो दोस्तों सही विकल्प को अपने को इसमें चुनना है कि इनमें से कौन सा विकल्प है वो सही है। ठीक है, तो देखो दोस्तों इसमें अंग्रेजों के व्यापारिक एजेंट गुमास्ता कहलाते थे। तो दोस्तों बिल्कुल सही है, अंग्रेजों के व्यापारिक एजेंट है वो गुमास्ता कहलाते थे। गुजरात सत्याग्रह के गठन गुजरात सत्याग्रह का गठन अहमदाबाद मील मजदूर आंदोलन के अंतर्गत हुआ था, ये भी बिल्कुल सही है। अहमदाबाद आंदोलन में प्लेग बोनस को तैंतीस प्रतिशत कर दिया गया था, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है एक दो तीन, यानी कि तीनों ही इसमें सही है। तो दोस्तों एक नंबर का जो ऑप्शन है एक दो तीन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है तैंतीस नंबर प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड में गोलियां चलवाने वाला अंग्रेज अधिकारी कौन था? तो अंग्रेज अधिकारी कौन था? तो वो था माइकल ओ डायर, माइकल ओ डायर था। ठीक है, तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस नंबर प्रश्न है, असहयोग आंदोलन के दौरान लाला लाजपत राय पर किस अधिकारी ने लाठीचार्ज किया जिसे कालांतर में उनकी मृत्यु हुई? असहयोग आंदोलन के दौरान लाला लाजपत राय पर किस अधिकारी ने लाठीचार्ज किया जिससे कालांतर में उनकी मृत्यु हो गई? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है वो है सांडर्स। ठीक है, सांडर्स ने दोस्तों लाठीचार्ज करवाया था जिससे लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। और बाद में दोस्तों थोड़े दिनों बाद में ही भगत सिंह ने दोस्तों सांडर्स की हत्या कर दी थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्राट अशोक का द्विभाषी अभिलेख है। तो दोस्तों सम्राट अशोक का द्विभाषी अभिलेख कौन सा है? तो वो है ग्रीक प्लस अरमेइक, अर, अरेमाइक। सम्राट अशोक का द्विभाषी अभिलेख कौन सा है? तो ग्रीक प्लस अरेमाइक ये है। इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छत्तीस नंबर प्रश्न है, कौन सा विकल्प सही है? तो दोस्तों कौन सा विकल्प है वो सही है वो अपने को इसमें बताना है। ठीक है, तो देखो अशोक प्रारंभ में शैव धर्म का उपासक था, बिल्कुल सही है, शैव धर्म का उपासक था अशोक प्रारंभ में। मौर्य काल का सबसे प्रचलित सिक्कापण यानी कि चांदी का था, बिल्कुल सही है। मौर्य काल में टकसाल अधिकारी को लक्षणाध्यक्ष कहा जाता था, ये भी इसमें बिल्कुल सही है। यूनानियों द्वारा पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा कहा गया, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार, यानी कि चारों ही सही है, तो इसका मतलब उपरोक्त सभी सही है। डी नंबर का ऑप्शन इसमें सही उत्तर हो जाएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक विकल्प सही नहीं है? तो कौन सा एक विकल्प है वो सही नहीं है? तो इसमें देखो रचनाकार है और दूसरी तरफ है रचना, ठीक है। तो इसमें देखो शालिहोत्र अश्वशास्त्र, वा वाग्भट सुश्रुत संहिता, ये तो गलत हो जाएगा दोस्तों। वाग्भट अष्टांग हृदय यानी कि आयुर्वेद से संबंधित की रचना की थी। धन्वंतरी निघंटु की रचना की थी और पाल काव्य हस्त आयुर्वेद की रचना की थी। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है बी नंबर का ऑप्शन, क्योंकि इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी एक गुफा को चित्रशाला कहा जाता है? तो कौन सी एक गुफा को चित्रशाला कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गुफा सत्रह को चित्रशाला कहा जाता है। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। उनचालीस नंबर प्रश्न है, मध्य एशिया का कासगर क्षेत्र क्या कहलाता है? तो मध्य एशिया का कासगर क्षेत्र क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अग्निदेश कहलाता है। क्या कहलाता है? अग्निदेश कहलाता है कासगर क्षेत्र, ठीक है। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालीस नंबर प्रश्न है, वृंदावन में अपना निवास स्थान किस संत ने बनाया था? वृंदावन में अपना निवास स्थान किस संत ने बनाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों किस संत ने बनाया था? तो चैतन्य महाप्रभु ने बनाया था दोस्तों, ठीक है, अपना निवास स्थान। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है इकतालीस नंबर प्रश्न है, अकबर द्वारा अब्दुल समद की सॉरी अकबर द्वारा अब्दुल समद का किसकी उपाधि प्रदान की गई थी? तो दोस्तों अकबर द्वारा अब अब्दुल समद की उपाधि है वो किसको अ, अ, अब्दुल समद को दोस्तों उपाधि प्रदान की गई थी। तो कौन सी उपाधि प्रदान की गई थी अब्दुल सम अब्दुल समद को अकबर द्वारा कौन सी उपाधि प्रदान की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सीरी कलम की उपाधि प्रदान की गई थी किसको? अब्दुल समद को, समद को, ठीक है। आ, किसके द्वारा प्रदान की गई थी? अकबर द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बयालीस नंबर प्रश्न है, ऐसे कौन से क्रांतिकारी थे जिन्होंने अपनी मृत्यु से दस वर्ष पूर्व ही राजनीति से संन्यास ले लिया था? ऐसे कौन से क्रांतिकारी थे जिन्होंने अपनी मृत्यु से दस वर्ष पूर्व ही राजनीति से संन्यास ले लिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विपिन चंद्र पॉल, ठीक है। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तियालीस नंबर प्रश्न है, मेवाड़ के महाराणा को 21 सूत्रीय मांग पत्र किसने सौंपा जिसे मेवाड़ की पुकार कहा जाता है? मेवाड़ के महाराणा को 21 सूत्रीय मांग पत्र किसने सौंपा जिसे मेवाड़ की पुकार कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मोतीलाल तेजावत को कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौवालीस नंबर प्रश्न है, शिवाजी की तलवार का नाम क्या था? तो शिवाजी की तलवार का नाम है वो दोस्तों क्या था? तो वो था भवानी। क्या नाम था? भवानी, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का सबसे महत्वपूर्ण केंद्र कौन सा था? तो कौन सा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा, ठीक है। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आपको पता होगा कोटा में जयदयाल और मेहराब खां ने क्रांति का नेतृत्व किया था, ठीक है। छियालीस नंबर प्रश्न है, स्ट्रेटोलॉन्च नामक दुनिया का सबसे बड़ा विमान जिसने 13 अप्रैल 2019 को कहाँ से उड़ान भरी? तो दोस्तों स्ट्रेटोलॉन्च नामक दुनिया का सबसे बड़ा विमान जिसने 13 अप्रैल 2019 को उड़ान भरी थी, तो कहाँ की उड़ान भरी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कैलिफोर्निया की, कैलिफोर्निया की उड़ान भरी थी। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की जनसंख्या रिपोर्ट के अनुसार साल 2010 से 2019 के बीच भारत की जनसंख्या औसत दर कितनी हो गई है? तो दोस्तों 2010 से 2019 के बीच में दोस्तों भारत की जनसंख्या की जो दर है वो कितनी हो गई है संयुक्त राष्ट्र की जनसंख्या रिपोर्ट के अनुसार? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 1.2 प्रतिशत, यानी कि बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, हाल ही में किस दुखद घटना के लिए शताब्दी श्रद्धांजलि समारोह का आयोजन किया गया था? हाल ही में किस दुखद घटना के लिए शताब्दी श्रद्धांजलि समारोह का आयोजन किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जलियांवाला हत्याकांड। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49 नंबर प्रश्न है, हाल ही में भारतीय हॉकी टीम के कोच ऑस्ट्रेलिया के किस व्यक्ति को बनाया गया है? तो दोस्तों हाल ही में भारतीय हॉकी टीम का कोच ऑस्ट्रेलिया के किस व्यक्ति को बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ग्राहम रीड को बनाया गया है। ग्राहम रीड को बनाया गया है हॉकी टीम का कोच। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर प्रश्न है, हाल ही में यूनिसेफ की रिपोर्ट के अनुसार 1.9 करोड़ बच्चे जलवायु परिवर्तन के विनाशकारी प्रभाव में सबसे अधिक खतरे में हैं। हाल ही में यूनिसेफ की रिपोर्ट के अनुसार 1.9 करोड़ बच्चे जलवायु परिवर्तन की विनाशकारी प्रभाव में सबसे अधिक खतरे में हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कहाँ के? तो इसका राइट आंसर है वो है इसमें बांग्लादेश में, ठीक है। तो इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। इक्यावन नंबर प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने चीन के सहयोग से 26.75 किलोमीटर लंबी एक नई रेल लाइन जो मतारा को बेलियत्ता से जोड़ेगी का उद्घाटन किया? हाल ही में हाल ही में किस देश ने चीन के सहयोग से, हाल ही में किस देश ने चीन के सहयोग से 26.75 किलोमीटर लंबी एक नई रेल लाइन जो मतारा को बेलियत्ता से जोड़ेगी का उद्घाटन किया? तो किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी कहाँ पर किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है श्रीलंका। कौन से जाएगा? श्रीलंका। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, श्रीलंका इसका राइट आंसर। बावन नंबर प्रश्न है, E S P N India multi sports award 2018 में इन्हें सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का चयन किया गया है। E S P N India multi sports award 2018 में इन्हें सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का चयन किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पीवी सिंधु। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरपन नंबर प्रश्न, वह राज्य जहां हाल ही में शोधकर्ताओं ने हेब्रोस्टेम प्रजाति की मकड़ी की खोज की है। वह राज्य जहां हाल ही में ही शोधकर्ताओं ने हेब्रोस्टेम प्रजाति की मकड़ी की खोज की है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों केरल। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौपन नंबर प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग को दिए गए निर्देश में एक ईवीएम की जगह अब कितने ईवीएम व वीवीपैट पर्चियों को मिलान करने के लिए कहा है? दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग को दिए निर्देश में एक ईवी, एक ईवीएम की जगह अब कितने ईवीएम व वीवीपैट पर्चियों को मिलान करने के लिए कहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पाँच, ठीक है। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। पचपन नंबर प्रश्न है, हाल ही में विश्व होम्योपैथी दिवस 9 व 10 अप्रैल को कहाँ मनाया गया? तो कहाँ पर मनाया गया? यह मनाया गया दोस्तों कहाँ पर? तो दिल्ली में मनाया गया। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। सत्तावन नंबर सॉरी छप्पन नंबर प्रश्न है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 22 मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तावन नंबर प्रश्न है, अब्ज में संधि कर संधि का नाम बताइए। अब्ज में संधि कर संधि का नाम बताइए। तो दोस्तों अप प्लस जय ये है दोस्तों इसकी संधि और व्यंजन संधि है दोस्तों इसमें, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अट्ठावन नंबर प्रश्न है, समर्थ में कौन सा उपसर्ग है? तो दोस्तों कौन सा उपसर्ग है? तो इसमें उपसर्ग है सम उपसर्ग। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। 59 नंबर प्रश्न है, पश्मीना में प्रत्यय की पहचान कीजिए। तो दोस्तों पश्मीना में प्रत्यय की पहचान करना है, तो देखो इसमें कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? तो इसमें प्रत्यय हो जाएगा ईना प्रत्यय। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर है हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साठ नंबर प्रश्न है, निम्न शब्द युग्म का अर्थ स्पष्ट कीजिए। एक तो है खंजन और एक है खंजर, एक है खंजन और एक है खंजर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा खंजन का होता है एक पक्षी और खंजर का मतलब होता है कटार। तो डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकसठ नंबर प्रश्न, इसमें देखो choose the correct indirect speech of the following sentence from the given option. ठीक है, तो सेंटेंस है अपना she said to him are you fine. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें she asked him whether he was fine, she asked him whether he was fine. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का जो ऑप्शन है सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं बासठ नंबर प्रश्न, इसमें देखो Julia is studying chemistry university. तो इसमें क्या आएगा? तो इसमें आएगा दोस्तों एट, क्या आएगा? एट आएगा दोस्तों। ठीक है, स्टडिंग एट केमिस्ट्री यूनिवर्सिटी, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। तिरसठ नंबर प्रश्न है, इसमें देखो सूटेबल प्रीपोजिशन, तो इसमें बताना है कि कौन सा प्रीपोजिशन आएगा। The children run the room, तो इसमें कौन सा प्रीपोजिशन आएगा? तो इसमें आएगा दोस्तों इनटू, यानी कि बाहर से अंदर गए हैं तो इसमें इनटू का प्रयोग होगा। सी नंबर का ऑप्शन इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखो करेक्ट ऑप्शन भरना है। देखो आइदर द बॉय और द गर्ल एट फॉल्ट, तो इसमें क्या आएगा? तो इसमें आएगा दोस्तों इसमें इसमें आएगा वाज। ठीक है, ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंसठ नंबर, सॉरी छियासठ नंबर प्रश्न है, इसमें देखो X बराबर जीरो पॉइंट फाइव, एक्स बराबर जीरो पॉइंट फाइव, वाई बराबर जीरो पॉइंट टू हो तो हो तो इसको थोड़ा सा मैं इधर कर लेता हूँ, ठीक है। X बराबर जीरो पॉइंट फाइव, वाई बराबर जीरो पॉइंट टू हो तो रूट, ठीक है, root zero point six, root zero point six, ठीक है, root zero point six into three Y, three Y का मान क्या होगा? तो इसका मान है वो क्या होगा, यहाँ पे x और लिखा हुआ, ठीक है, x का मान इसमें क्या होगा, तो इसका मान हो जाएगा दोस्तों, इसमें इसका सीधा सा सिंपल सा राइट आंसर हो जाएगा, वो है इसमें जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसको सोल्व कर लेना, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन नंबर प्रश्न है, इसके ऑप्शन नहीं है, तो इसमें देखो जीरो पॉइंट, ठीक है, इसमें देखो जीरो पॉइंट बार में four two three, four two three किस भिन्न के समतुल्य है? तो सीधा सा है, मैं आपको इसमें बता देता हूँ। तो यहाँ पे चार सौ तेईस लिखा हुआ है, तो चार सौ तेईस माइनस चार बटा नौ सौ नब्बे, यानी कि चार सौ उन्नीस बटा नौ सौ नब्बे, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये इसके समतुल्य भिन्न होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़सठ नंबर प्रश्न है, बारह व्यक्तियों की औसत आयु दो व्यक्तियों की जगह इक्कीस वर्ष एवं पच्चीस वर्ष के दो नए व्यक्तियों के आ जाने से दो वर्ष बढ़ जाती है, तो नए व्यक्तियों की औसत क्या होगी? तो दोस्तों नए व्यक्तियों की औसत सबसे पहले तो देखो दो व्यक्तियों की जगह इक्कीस वर्ष और पच्चीस वर्ष के दो नए व्यक्ति आए हैं, तो इस इनको जोड़ लो, इक्कीस प्लस पच्चीस इनको जोड़ लो, ठीक है। अब देखो बारह व्यक्ति के बारह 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 व्यक्तियों की औसत आयु दो व्यक्तियों की जगह, ठीक है। अब बारह इंटू दो करोगे प्लस बारह इंटू दो, ठीक है। अब इसमें देखो पैंतालीस, ठीक है, तो पैंतालीस प्लस चौबीस, यानी कि इन, इनको अपन सोल्व करेंगे, इक्कीस प्लस पच्चीस और बारह इंटू दो, तो दोस्तों इसको प्लस करेंगे अपन तो कितने आ जाएंगे, तो सत्तर वर्ष आ जाएंगे और सत्तर में दो का भाग दे देंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, पैंतीस वर्ष। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, नए व्यक्तियों की औसत आयु पैंतीस वर्ष है, ठीक है। यदि किसी काम को ए बी की तुलना में दोगुनी दोगुनी गति से करता है, यदि दोनों मिलकर उस काम को बारह दिन में पूरी करते हैं तो बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा? तो दोस्तों सीधा सा सिंपल सा है, इसमें देखो ए बी की तुलना में दोगुनी गति से काम करता है, दोनों मिलकर उस काम को बारह दिन में कंप्लीट करते हैं। तो दोस्तों छत्तीस दिन में बी अकेला उस काम को करेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तर नंबर प्रश्न है, यदि किसी सॉरी किसी धातु के एक ठोस बेलन के आधार का अर्धव्यास तथा उसकी ऊंचाई क्रमशः आर सेमी तथा सिक्स सेमी है, इसे पिघलाकर उतने ही आधार के अर्धव्यास वाला एक ठोस शंकु बनाया जाता है तो शंकु की ऊंचाई होगी। तो इसमें शंकु की ऊंचाई अपने को ज्ञात करनी है। तो देखो एक तरफ तो शंकु का आयतन लगेगा, दूसरी तरफ बेलन का आयतन लगेगा और इसमें काट लेना इन सूत्र को आपस में रख के, तो दोस्तों एच बराबर आ जाएगी इसमें कितनी, अठारह। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, क स्थान ख से चार सौ सॉरी चालीस मीटर दक्षिण पश्चिम में है, ठीक है। क स्थान ख से चालीस मीटर दक्षिण पश्चिम में है, ठीक है। ग स्थान ख से चालीस मीटर दक्षिण पूर्व में है, तो बताइए ग स्थान कैसे किस दिशा में है। तो ग स्थान कैसे किस दिशा में है, तो सीधा सा है इसमें किस दिशा में है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पूर्व दिशा में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बहत्तर नंबर प्रश्न है, यदि बीते कल के पहले दिन परसों रविवार था तो बृहस्पतिवार कब होगा। तो बृहस्पतिवार है वो कब होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कल के अगले दिन होगा, ठीक है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। तिहत्तर नंबर प्रश्न है, इसमें देखो तीन छः आठ सोलह अठारह, तीन छः आठ सोलह अठारह, ठीक है। तीन दूनी छः प्लस दो आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह प्लस दो, ठीक है अठारह। अब अठारह दूनी छत्तीस, तो छत्तीस आएगा इसका राइट आंसर, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न, निःशुल्क शिक्षा और अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम अधिनियमित किया गया, तो दोस्तों किसके द्वारा अधिनियमित किया गया, तो भारत की संसद द्वारा अधिनियमित किया गया, तो तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक के लिए न्यूनतम कार्य घंटा प्रति सप्ताह निर्धारित किए गए हैं, तो कितने निर्धारित किए गए हैं, इस प्रश्न का उत्तर है वो आपको कमेंट में बताना है। दोस्तों 40 घंटे, 50 घंटे, 45 घंटे, 55 घंटे, इस प्रश्न का उत्तर है वो आपको कमेंट में बताना है, ठीक है। शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक के लिए न्यूनतम कार्य घंटे प्रति सप्ताह निर्धारित किए गए हैं, तो कितने घंटे निर्धारित किए गए हैं वो आपको इसमें कमेंट में बताना है। तो दोस्तों अगर आपने अभी भी Aaradhya RAS Academy के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।